असलाम अलेकुम विल्कम टो मैं चैनल आज मैं बताना जा रहे हूं चिकन मन दी मैं कर डिफरेंट स्टाइल से इसके लिए मैं लिए हूँ पॉन किलो चिकन और इसको अच्छे से धोली अब शुम दालेंगे वन टेबलेशन का पेस्ट नमक हे टूटी स्पुन लाल मिर्ची हा फ टीस्पुन उत्सपून हाल्दी टीस्पुन है गरा मसाला नमक मिर्ची आप अपने टेस्ट के ट्टा हिसाप से घटा या बढ़ा सकते अगर आपके फैमली में मिर्ची या नमक कम तो कम दालना अगर ज्यादा खाते तो ज्यादा और जो मेरी वीडियो मेरी रेसिपी में मैं जो डाल रहूं ये मीडियम में आता है ज्यादा भी तेज नहों जाता फिका भी नहीं लेकिन आप अपने फैमिले के हिसाब से नमक मुच्ची की कॉंटेटी को एड़ेस्ट करना एक लेमन का जूस अब इसमें दालेंगे गाड़ा दहीं 200 ग्राम और इसमें दाल देंगे चाट अमाटों को ग्राइंड करके इसकी प्यूरी बिना लिए भी मिला देंगे यह आपके आसनी के लिए मैं इस तरह से बता रहूं एक 15 मिट के लिए इसको छोड़ देंगे एक प्यास को गोल्डन ब्रॉन होने तक फ्राइ करेंगे अब इस चिकन को जो मारी नट करेंगे वो दाल देंगे चिकन दाल देंगे 15-20 मिट अब इसको हम तेज फिलम पर पकाएंगे क्यों मुलत उसमें टमाटे की ग्रेवी है दही है चिकन का पानी पर रिलिज होता पानी ज्यादा आगधी में पर पकाए तो और पानी तेजी से छुटता तो हम क्या करेंगे 15-20 मिट तक इसको तेज फ इसका सारा पानी अच्छे से सुट गया अब हम क्या करेंगे चिकन की पीसर को इसमें से निकाल लेंगे इसके लिए मैं लिए पौन किलो चाह मली और इसको में इसको में दो के 15 मिट के लिए भीगने के लिए छोड़ दूंगे अब चिकन इसमें से निकालने में अब इसका चुकण निकाले चुकान को अलक फुप्राइगर लेकिन जो जो पानी जिसमें चावल पकना है वो पानी में सारा चिकन का फ्लेवर और जूजेश छुड़ गए अब इसमें दालेंगे a kote myg पुडिया हरी मर्ची अब इसमें दालेंगे साबिर गरमसला दाल चिन में दाल च पत्ते लेमन का जूस पानी में अच्छे से बाल रहा है अब डालेंगे एक वन टीश्पून नम्मक चिकन में तो नम्मक डाली थे अच्छे से लेकिन चामल का हिस्थी काथ डाल रहे हूं कि इसमें दालेंगे टूटी स्पून विनिगर आप इसकी जगा लेमन का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसमें दालेंगे हाफ टी स्पून नमग और थोड़ी से काले मिर्ची और थोड़ा सा फूट्रेट कलर अब यह जो मिला है हम चिकन को लगा देंगे हलके हाथों से इसको मिला देंगे क्योंकि चिकन गलेवा ही तूट भी सकता है इसलिए हलके हाथों से इसको मिक्स कर देंगे अब ऑईल में भी इसको रोस्ट कर सकते हैं आप ऐल में भी इसको रोस्ट कर सकते हैं चिकन हमारा रोस्ट हो गया अब इसको निकाल लेंगे चिकन हमारा सारा रोस्ट हो गया 10 मिट तक में धीमी फिलम पे रखे देस्ट हो गए पानी हमारा तकरेबन सुग गया पानी ड्राय हो गया अब एक चार से पांज मिट इसको धीमी पड़ाब करहें काफी आप इसके अब चिकन जो रोस्ट करहे थे वो दाल देंगे अब इसको कवर कर देंगे 4-5 मिन्ट काफी है क्योंकि इसका पान निस हो गया 4-5 मिन्ट में दम पर रखी थी तो 45 मिन्ट हो गया फ्लेम को बन करें कर दी अब दिश्वर्ट करेंगे माशालला हमारा चामल बहुत खीला बना और माशाला बहुत जबर्दस कुछबारे बिल्कुल आसान है जट पड़ा आप उसको बना सकते और यह भूद्गरम घंडा होने के बाद और एक खिलता चामल चलिए हमारे तहरी स्टैल चिकन तहरी स्टैल रेसीप फेल मुकम करिए और माशाला बहुत जाहिदार है आप जरूर बढ़ाईए चलिए मेरे रेसिपी में कमल हो चुकी है आपको पसंद है तो प्लीज लाइक शेर सबस्क्राइब किजिए शुक्रिया रला हाफेज